Hello guys, welcome back to my channel. और गाइस, जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि मेरे जो वीडियोस रहेंगे वो pariksha vani का english कन्वर्जन रहेंगे, तो आज वहीं से हम शुरुआत करते हैं। आज हम pariksha vani का चैप्टर वन का पार्ट वन लेकर आए हैं। चैप्टर वन काफ़ी लंबा है तो इसलिए वो पार्ट में मैं करूँगी, क्योंकि चैप्टर वन एक साथ अगर करने बैठे तो पाँच छः घंटे से भी ज़्यादा का वीडियो हो जाएगा, तो वो पार्ट में रहेगा। जिसमें कि हम आज चैप्टर वन का पार्ट वन कर रहे हैं। शुरुआत हम अब ब्रीफ ऑब्जर्वेशन ऑफ uttarakhand करेंगे, ठीक है, जिसमें हम सबसे पहले political administration, political administrative brief करेंगे। इसका हिंदी में मतलब, मतलब होता है, आप टॉपिक वन अगर pariksha vani खोल के देखेंगे तो वहाँ पर लिखा होगा राजनीतिक प्रशासनिक, प्रशासनिक संक्षिप्त की, इसका अ, हिंदी में मीनिंग होता है। तो आ, हम तो देखा, जैसे कि हम देखें तो अ, uttarakhand में जो कमिश्नरीज हैं, जो मंडल है, uttarakhand डिवाइडेड है टू मंडल्स में, जिसमें कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल आता है। कुमाऊं मंडल में छः डिस्ट्रिक्ट होती हैं और गढ़वाल मंडल में सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो टोटल हमारे uttarakhand में थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिसमें कुमाऊं में सिक्स और गढ़वाल में सेवन। तो जो सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनका हेडक्वार्टर जो है कुमाऊं मंडल का वो नैनीताल है। गढ़वाल का जो सेवन डिस्ट्रिक्ट का सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं और उसमें हेडक्वार्टर जो है वो पौड़ी में है। नैनीताल का हेडक्वार्टर एटीन फिफ्टी फोर में स्टैब्लिश हुआ था और पौड़ी में नाइनटीन सिक्सटी नाइन में स्टैब्लिश हुआ था। कुमाऊं मंडल में जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो जो लिखी हुई हैं वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जैसे कि नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, उधम सिंह नगर, बागेश्वर, चंपावत। तो ये कुमाऊं मंडल के डिस्ट्रिक्ट्स हैं और इनके जो जब जब ये स्टैब्लिश हुए हैं इनके ऊपर ये इनका डेट्स लिखी हुई है, जैसे कि नैनीताल बना था एटीन नाइन्टी वन में, अल्मोड़ा एटीन नाइन्टी वन में, पिथौरागढ़ नाइनटीन सिक्सटी में, उधम सिंह नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, बागेश्वर नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, चंपावत नाइनटीन नाइन्टी सेवन में। गढ़वाल मंडल में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं? चमोली, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी, टिहरी, पौड़ी, देहरादून, हरिद्वार। और जब जब ये बने थे ये इनके ऊपर लिखे हुए हैं, जैसे कि चमोली नाइनटीन सिक्सटी में और रुद्रप्रयाग नाइनटीन सेवन, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, उत्तरकाशी नाइनटीन सिक्सटी में, टिहरी नाइनटीन फोर्टी नाइन में, पौड़ी एटीन फोर्टी में, देहरादून एटीन सेवनटीन में, हरिद्वार नाइनटीन नाइन्टी एट में। ये तो हो गई गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल की बात। अब देखें तो उत्तरांचल स्टेट जब बना था तो उत्तरांचल स्टेट के बनने में क्या-क्या प्रोसीजर फॉलो हुए थे और कैसे कैसे वो कब लोकसभा में पास हुआ, कब राज्यसभा में पास हुआ, कब कौन से प्रेसिडेंट ने उसे साइन किया, तो ये सब देख लेते हैं। तो uttarakhand स्टेट बिल पास हुआ लोकसभा में वन अगस्त टू थाउजेंड को, टू थाउजेंड, टू थाउजेंड को वन अगस्त को uttarakhand का उत्तरा, उस वक्त उत्तरांचल था, नाम uttarakhand नहीं था। उत्तरांचल का जो स्टेट बिल था वो लोकसभा में पास हुआ था। उत्तरांचल का state bill after passing in Lok Sabha goes to Rajya Sabha and it, and it was passed in Rajya Sabha on ten August two thousand. Uttaranchal का जो स्टेट बिल था वो प्रेसिडेंट के आर नारायण ने साइन किया था। प्लीज़ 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 इसे ध्यान रखना, प्रेसिडेंट के आर नारायण ने साइन किया था। ये वन लाइनर है। और कब साइन किया था? ट्वेंटी एट अगस्त टू थाउजेंड को। उत्तरांचल स्टेट फॉर्म हो गया नाइन नवंबर टू थाउजेंड को। उत्तर प्रदेश से अलग होके हमारा जो स्टेट बना twenty seventh state of the country and eleventh Himalayan state बना uttarakhand कौन बना नाइन नवंबर टू थाउजेंड को। उत्तरांचल का नाम इकतीस दिसंबर दो हज़ार छः तक उत्तरांचल ही रहा और वन जनवरी टू थाउजेंड सेवन से ये uttarakhand नाम से जाना जाने लगा।
कैपिटल uttarakhand की देहरादून है, इंटरिम कैपिटल है, अभी तक टेम्प्रेरी जिसे कहते हैं, और इसको विंटर कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है। uttarakhand के पास दो कैपिटल हैं, winter capital, summer capital. Winter capital uttarakhand की देहरादून है और समर कैपिटल uttarakhand की 20 जून 2020 को गैरसैंण बनाई गई है। स्टेट लैंग्वेज uttarakhand की हिंदी और संस्कृत है। शुरुआत में स्टेट लैंग्वेज हिंदी ही रही, पर 2010 से संस्कृत को भी उसकी स्टेट लैंग्वेज बना दिया गया। ठीक है, स्टेट सिंबल की बात करें, जो मतलब राज्य चिन्ह है हमारा, वो तीन थ्री माउंटेन रेंजेस हैं। थ्री माउंटेन रेंजेस के नीचे चार गंगा की धाराएँ हैं, फोर स्ट्रीम्स और रिवर गैंजेस हैं, और बीच में यहाँ पे अशोक एम्बलम है। तो ये हमारा नेशनल, ये सॉरी, ये हमारा स्टेट सिंबल है। Three mountain peaks and four streams of river river Ganges below it, Ashoka emblem in the second mountain peak, और बीच वाली माउंटेन पीक में अशोक एम्बलम है। स्टेट एनिमल अगर देखें तो स्टेट एनिमल हमारा कस्तूरी डियर है, जिसे मस्क डियर भी कहते हैं। साइंटिफिक नेम इसका मैस्कस काइसोगैस्टर है। स्टेट बर्ड हमारी हिमालयन मोनल है। स्टेट ट्री हमारा बुरांश है। स्टेट फ्लावर हमारा ब्रह्म कमल है। इसका लोकल नेम कौलपदम के नाम से जाना जाता है। साइंटिफिक नेम इसका सोसेरिया अवलवेटा है। स्टेट गेम हमारा 2011 में अनाउंस हुआ था फुटबॉल। स्टेट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हमारा 2015 में अनाउंस हुआ था ढोल। स्टेट बटरफ्लाई यानी कि राज्य तितली हमारी कॉमन पीकॉक है, 2016 में अनाउंस हुई थी। स्टेट सॉन्ग हमारा uttarakhand देवभूमि मातृभूमि शत शत वंदन, हेमंत बिष्ट द्वारा रचित ये सॉन्ग हेमंत हेमंत बिष्ट ने लिखा था, ये कंपोज किया था इस सॉन्ग को, स्टेट सॉन्ग है ये हमारा, ध्यान रखिएगा। अब हम थोड़ा थोड़ा इन चीज़ों के बारे में पढ़ लेते हैं। अगर हम ब्रह्म कमल के बारे में पढ़ें तो महाभारत में ब्रह्म कमल को सौगंधित पुष्प के नाम से जाना गया है, सौगंधित पुष्प के नाम से उसे दर्शाया गया है महाभारत में। महाभारत में called as fragrant flower. Total species Brahma Kamal की uttarakhand में फाउंड की जाती हैं 24। जहाँ जहाँ uttarakhand, uttarakhand में ब्रह्म कमल कहाँ कहाँ पाया जाता है, वैली ऑफ फ्लावर्स में। ब्लूमिंग टाइम क्या है, खिलने का समय क्या है ब्रह्म कमल का, जुलाई से सितंबर, और बेसिकली नाइट में खिलता है ये। मस्क डियर के बारे में देखा जाए तो मस्क डियर uttarakhand के अलावा हिमाचल, कश्मीर और सिक्किम में भी पाया जाता है। uttarakhand में मस्क डियर कहाँ कहाँ पाया जाता है, वैली ऑफ फ्लावर्स में, उत्तरकाशी में, केदारनाथ में, पिथौरागढ़ में। कस्तूरी एक टाइप का फ्रेगनेंट सब्सटेंस होता है जो मस्क डियर से निकलता है, और ये बेसिकली मेल मस्क डियर से निकलता है। मेल मस्क डियर से कस्तूरी नाम का एक फ्रेगनेंट सब्सटेंस होता है, एक सुगंधित मटीरियल होता है जिसको हम कस, मेल कस्तूरी मृग से या मेल मस्क डियर से निकालते हैं। एक बार में मेल मस्क डियर से सिर्फ तीस से पैंतालीस ग्राम ही कस्तूरी हम निकाल सकते हैं। मस्क डियर का जो कंजर्वेशन स्टार्ट हुआ था for the first time 1972 में चमोली से स्टार्ट हुआ था। ठीक है, इसके बाद हम बुरांश के बारे में पढ़ते हैं। रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम इसका साइंटिफिक नेम है, हमारा स्टेट ट्री। बुरांश एक एवरग्रीन टाइप का हिमालयन, एक एवरग्रीन ट्री है हिमालयन टाइप का, जो हम मतलब आ, हमेशा उस पर पत्ते रहते हैं, वो झड़ता नहीं है, डेसिडियस ट्री नहीं है हमारा, एवरग्रीन ट्री है, हमेशा पत्तों वाला जो होता है, सदाबहार, जिसे सदाबहार पेड़ कहते हैं, ठीक है। ये हो गया बुरांश के बारे में। और इसके बाद इसके बाद हम नेक्स्ट उस वो फैक्ट देखें, वन लाइनर फैक्ट। छियालीस दिन का प्रेसिडेंट रूल स्टेट में कब लगा था? छियालीस दिन का प्रेसिडेंट रूल याद रखना, इस बार भी आया था कि uttarakhand लोअर पीसेस में कि प्रेसिडेंट रूल हमारे uttarakhand राज्य में कब लगा था। तो डेट है 27 मार्च 2016 से लेकर 12 मई 2016 तक under article 356 of Indian constitution president rule लगा था। 46 डेज का हमारे uttarakhand स्टेट में। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल स्टेट में स्टैब्लिश की जाती है by the governor of state. और गवर्नर कौन से article, under article 153 of Indian constitution governor can establish the state legislative council in the state. Vidhan Sabha Bhavan हमारा देहरादून में है, पहला विधानसभा भवन। सेकंड विधानसभा भवन हमारा वीर चंद्र सिंह गढ़वाली विधानसभा भवन भराड़ी सैंड गैरसैंण में, चमोली में पड़ता है। ये गैरसैंण चमोली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, क्योंकि हमारे पास दो कैपिटल्स हैं, समर कैपिटल विंटर कैपिटल। जो हमारी विंटर कैपिटल है वो देहरादून है, तो उसका विधानसभा भवन देहरादून में है। जो हमारी समर कैपिटल है वो गैरसैंण है, उसका, उसका विधानसभा भवन का नाम याद रखिएगा वीर चंद्र सिंह गढ़वाली विधानसभा भवन। ये गैरसैंण के भराड़ी सैंण एरिया में पड़ता है। और गैरसैंण कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आता है? चमोली डिस्ट्रिक्ट में आता है। uttarakhand के अलावा वो दोनों, वो दो स्टेट जिसमें दो विधानसभा भवन है वो है महाराष्ट्र और जम्मू एंड कश्मीर। इन दो स्टेट्स में भी, अ, उत-, अ, क्या कहते हैं, दो विधानसभा भवन है। विधानसभा को english में कहते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और विधानमंडल को स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। पहली इंटरिम विधानसभा, यानी कि जब स्टेट फॉर्म हुआ था तो एकदम से इलेक्शंस तो हुए नहीं थे, जनरल इलेक्शंस नहीं हुए थे। तो जनरल इलेक्शन से पहले, जनरल इलेक्शन से पहले जब हमारा स्टेट फॉर्म हुआ था 2000 के बाद, तो थोड़े समय तक के लिए इंटरिम गवर्नमेंट बनाई जाती है, टेम्प्रेरी गवर्नमेंट बनाई जाती है, जो उस समय का काम, काम काज सारा देखेगी। उसके बाद जनरल इलेक्शंस होंगे, फिर हम परमानेंट एक इलेक्टेड गवर्नमेंट किसी भी स्टेट में, अ, बनाते हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूट की जाती है। तो पहली इंटरिम विधानसभा हमारी जब बनी थी 9 नवंबर 2000 को बनी थी, 30 मेंबर्स थे इसमें। पहली विधानसभा सेशन कब से स्टार्ट हुआ था? 9 नवंबर 2000, 9 जनवरी 2001 को पहला विधानसभा सेशन स्टार्ट हुआ था। Before the formation of uttarakhand the Vidhan Sabha seats from this area is 22 in UP state legislative assembly. UP की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में uttarakhand बनने से पहले इस एरिया से 22 सीटें थीं, ठीक है, जो अब uttarakhand का एरिया जो है इस एरिया से 22 सीटें थीं। विधानसभा seat uttarakhand state legislative assembly में 71 है, 70 इलेक्टेड और 1 नॉमिनेटेड, बट अब वो 1 नॉमिनेटेड सीट जो है वो अबॉलिश कर दी गई है, ठीक है, और अब सिर्फ और सिर्फ 70 इलेक्टेड सीटें ही बची हैं स्टेट में। जो 1 नॉमिनेटेड सीट है वो अबॉलिश कर दी गई है इन 2020। रिजर्व विधानसभा सीट्स कितनी है हमारे, अ, स्टेट में? 15 है, जिसमें 13 एससी के लिए रिजर्व हैं, 2 एसटीज़ के लिए रिजर्व हैं। 13 एससी विधानसभा सीट्स कौन-कौन सी हैं? हरिद्वार, और हरिद्वार में सबसे ज़्यादा एससीज के लिए विधानसभा सीट हमारी रिजर्व है 3, और बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स बचे, बाकी जो बचे हुए डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसमें एक एक हर डिस्ट्रिक्ट, एक एक हर डिस्ट्रिक्ट में से नहीं, सॉरी, अम, जब 3 इसमें से हो गई हैं तो बाकी बचे हुए 10 डिस्ट्रिक्ट में से एक एक विधानसभा सीट है, सीट है फॉर एससी।
देहरादून, उधम सिंह नगर, उत्तरकाशी, टिहरी, पौड़ी, चमोली, नैनीताल, अल्मोड़ा, बागेश्वर एंड पिथौरागढ़। इन सबसे हमारी एक एक एससी के लिए रिजर्व विधानसभा सीट है हमारे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। दो एसटी सीट जो है वो कहाँ से है? एक नानकमत्ता उधम सिंह नगर में आता है, चक्राता देहरादून। यहाँ से हमारी दो एसटी सीट्स रिजर्व हैं फॉर इन विधान इन स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इन विधानसभा। मैक्सिमम विधानसभा सीट्स हरिद्वार से जाती हैं ग्यारह, मिनिमम विधानसभा seat Rudraprayag, Bageshwar, Champawat two two. Okay, Lok Sabha seats कितनी है? फाइव लोकसभा सीट्स हैं। कौन कौन सी लोकसभा सीट्स हैं हमारी uttarakhand स्टेट की? Tehri, Pauri, Almora, Nainital, Haridwar. According to geographical area जो सबसे छोटा बट अकॉर्डिंग टू वोटर सबसे बड़ा लोकसभा सीट कौन सा है? हरिद्वार। जोग्राफिकल एरिया के अकॉर्डिंग सबसे छोटा और वोटर्स के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा लोकसभा सीट, जोग्राफिकल एरिया के अकॉर्डिंग हम इन uttarakhand स्टेट में नहीं देख रहे हैं कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट सबसे छोटी है, नहीं, अकॉर्डिंग टू लोकसभा सीट, जो ये पांच लोकसभा सीट हैं टिहरी, पौड़ी, अल्मोड़ा, नैनीताल, हरिद्वार, इन पांचों में से सबसे छोटा बट वोटर्स के मामले में सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट वाला जो डिस्ट्रिक्ट है वो हरिद्वार है। जोग्राफिकल एरिया के मामले में सबसे बड़ा but according to voters small smallest Lok Sabha seat is Pauri. ठीक है, एट प्रेजेंट लोकसभा सीट जो हैं पौड़ी से हैं तीरथ सिंह रावत, टिहरी से हैं माला राज्यलक्ष्मी शाह, हरिद्वार से हैं रमेश निशंक पोखरियाल जो अभी कुछ समय तक हमारे एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे हैं पर अब वो हटा दिए गए हैं, अल्मोड़ा से हैं अजय टम्टा, नैनीताल से हैं अजय भट्ट। ये हमारी पांच लोकसभा सीट्स हैं स्टेट से। ओके, एससी के लिए रिजर्व लोकसभा सीट अल्मोड़ा से है अजय टम्टा वाली, ये अल्मोड़ा से अजय टम्टा वाली एससी के लिए रिजर्व लोकसभा सीट है। राज्यसभा सीट तीन आती हैं हमारे स्टेट से, राजीव बब्बर, प्रदीप टम्टा और अनिल बलूनी हमारे तीन राज्यसभा मेंबर्स हैं। और ये दोनों, ये दो इसमें, ये, ये और ये इसमें से आईएनसी के हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के हैं, और ये हमारे बीजेपी के हैं। ठीक है, दो हमारे इंडियन नेशनल कांग्रेस के हैं और एक हमारे बीजेपी के हैं। एक सेकेंड, ये और ये हमारे आईएनसी के हैं, ठीक है, और ये हमारे बीजेपी के हैं। ओके, हाई कोर्ट इस्टेब्लिश हुआ था, high court establish under two thousand, sorry under article two hundred fourteen, दो सौ चौदह आर्टिकल के अंतर्गत हाई कोर्ट इस्टेब्लिश होता है किसी भी स्टेट में। तो वो हमारा हाई कोर्ट कहाँ इस्टेब्लिश हुआ है? Nainital high court. Twentieth high court है ये कंट्री का, हमारी कंट्री का ट्वेंटियथ हाई कोर्ट है, बीसवां उच्च न्यायालय है। ठीक है, टोटल जजेस चीफ जस्टिस को मिला के कितने हैं? Nine, eight normal, eight other जजेस and one is the chief justice. लोक अदालत कितनी है? ऑलरेडी स्टैब्लिश लोक अदालत है स्टेट में, वो देहरादून और उधम सिंह नगर में है। और जो लोक अदालत अब बनने वाली हैं वो पौड़ी, अल्मोड़ा, टिहरी, हरिद्वार, नैनीताल में लोक अदालत बनने वाली हैं। पर ऑलरेडी स्टैब्लिश लोक अदालत हमारी दो हैं स्टेट में, दो डिस्ट्रिक्ट्स में हैं, देहरादून और उधम सिंह नगर में। टोटल थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिसमें से इलेवन हिमालयन डिस्ट्रिक्ट्स हैं और दो प्लेन डिस्ट्रिक्ट्स हैं। उधम सिंह नगर और हरिद्वार हमारे प्लेन डिस्ट्रिक्ट्स हैं और बाकी हिमालयन इलेवन हिमालयन डिस्ट्रिक्ट्स हैं। टोटल तहसील हमारी एक सौ दस है, मैक्सिमम पिथौरागढ़ में है तेरह तहसील्स और मिनिमम रुद्रप्रयाग और हरिद्वार में है चार चार तहसील्स। सब तहसील्स कितनी है? अट्ठारह।
ड्यूरिंग ब्रिटिशर्स टाइम जो परगनेस थे, परगनास थे वो 19 थे, पट्टियाँ जो थी वो 125 थी कुमाऊँ रीजन में, और 11 परगनास और छियासी पट्टियाज इन गढ़वाल रीजन। ये ब्रिटिशर्स के टाइम पे जो उन्होंने, मतलब जैसे कि आज हम म्यूनिसिपैलिटीज़, तहसील्स, ब्लॉक, इन सब चीज़ों में अपने डिस्ट्रिक्ट को डिवाइड करते हैं, जो large large area, small area, town area, municipal area, nominated area, notified area, इन सब चीज़ों में डिवाइड डिवाइड करते हैं। तो ब्रिटिशर्स के टाइम में परगनास और पट्टियाँ, पट्टियों में हमारा कोई भी एक रीजन डिवाइड होता था। तो कुमाऊँ में कितने परगनास थे? नाइनटीन परगनास थे, और पट्टियाँ कितनी थी? एक सौ पच्चीस। अब देखो नंबर से पता चलता है अगर नाइनटीन परगनास है तो ये एक लार्ज डेमोक्रे लार्ज एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट रहेगी, क्योंकि ज़्यादा जैसे कि हमारे हमारे जो मंडल हैं वो दो मंडल हैं, तो वो लार्ज एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। अब उन मंडल्स में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं और अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में अलग म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं, तहसील्स हैं, ब्लॉक्स हैं, तो वो कम है। तो एक लार्ज जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट थी कुमाऊँ में वो नाइनटीन थी, और छोटी छोटी जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स थी जैसे कि हम मान सकते हैं आजकल आज की जो म्यूनिसिपैलिटीज़, तहसील्स, ब्लॉक, सब तहसील्स, ये तो पट्टियाँ थी एक सौ पच्चीस कुमाऊँ रीजन में। और गढ़वाल रीजन में याद रखिएगा परगनाज इलेवन थे और पट्टियाँ थी एटी सिक्स। आज इस वक्त टोटल ब्लॉक है 95, जिसमें से 76 हिमालयन ब्लॉक्स हैं और 19 प्लेन ब्लॉक्स हैं। मैक्सिमम ब्लॉक्स पौड़ी में आते हैं 15 और मिनिमम ब्लॉक्स रुद्रप्रयाग में आते हैं तीन और बागेश्वर में आते हैं तीन। ठीक है, टोटल पुलिस स्टेशन 157 है, मैक्सिमम पुलिस स्टेशन देहरादून में है 20 and minimum police station Rudraprayag में है 5। मिनिमम मैक्सिमम आपको हर चीज़ का याद रखना है। फर्स्ट साइबर पुलिस स्टेशन देहरादून में बनाया गया था twenty five March two thousand fifteen को। टोटल विलेजेस one six seven nine three हैं, one ten hundred thousand lakh one lakh six thousand seven hundred ninety three villages हैं, जिसमें से पॉपुलेटेड विलेजेस हैं fifteen thousand seven hundred forty five और non populated one thousand forty eight villages हैं। मतलब इतने में लोग रहते हैं, इतने में लोग अभी नहीं रहते, बसे हुए गाँव नहीं है ये। मैक्सिमम विलेजेस पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में आते हैं three thousand one hundred forty two, minimum villages Haridwar में आते हैं five hundred eighteen. Okay, total न्याय पंचायत सिक्स सेवेंटी है, total gram panchayat seven thousand seven hundred ninety one है। मैक्सिमम ग्राम पंचायत पौड़ी में आती हैं eleven thousand seven eleven thousand seventy four. Minimum gram panchayat Haridwar में थ्री हंड्रेड एट और मिनिमम ही चंपावत में थ्री हंड्रेड थर्टीन। टोटल न्याय पंचायत सिक्स सेवेंटी, टोटल ग्राम panchayat seven thousand seven hundred ninety one. Maximum gram panchayat Pauri में है, क्योंकि मैक्सिमम विलेजेस भी तो पौड़ी में है, तो मैक्सिमम ग्राम पंचायत और विलेज पंचायत बात तो एक ही है, तो ग्राम पंचायत कितना पौड़ी में होगा मैक्सिमम, और जब मिनिमम विलेजेस हरिद्वार में है तो मिनिमम ग्राम पंचायत भी हरिद्वार में ही होगा। टोटल ब्लॉक पंचायत, जब हमारे ब्लॉक 95 है तो ब्लॉक पंचायत भी कितनी होंगी, 95 होंगी। ठीक है, बाय और ब्लॉक पंचायत की जो देखरेख करता है, जो सुपरवाइज करता है, वो कौन करता है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर बीडीओ, जिसका recruitment U K P C upper सब अपर सबॉर्डिनेट एग्जामिनेशन से होता है। टोटल डिस्ट्रिक्ट पंचायत जब तेरह डिस्ट्रिक्ट हैं तो डिस्ट्रिक्ट पंचायत भी कितनी होंगी? तेरह होंगी। और इनका सुपरविजन कौन करेगा? डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है। Reservation for female in Uttarakhand gram panchayat is fifty percent, ठीक है। पचास परसेंट फीमेल के लिए सीट आरक्षित हैं uttarakhand की ग्राम पंचायत में, ठीक है। और by Panchayati Raj amendment act 2008 को ये फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन का प्रावधान बनाया गया था। जो uttarakhand में जो ग्राम पंचायत है उसमें फीमेल्स का कितना पचास परसेंट रिजर्वेशन रहता है और ये रिजर्वेशन कब से डाला गया था? By Panchayati Raj amendment act 2008 से, ठीक है। सेंसस टाउन यानी कि जनगणना नगर वो कितने हैं? फोर्टी वन है। सेंसस सिटी यानी कि जनगणना शहर वो कितने हैं? एक सौ सोलह। जनगणना में कितने शहर पाए गए हैं? एक सौ सोलह। और टाउन्स कितने पाए गए हैं? Forty one. मैक्सिमम, मैक्सिमम जो टाउन्स हैं वो किसमें हैं? हरिद्वार में ट्वेंटी फोर टाउन्स, मिनिमम है बागेश्वर में। टोटल सिविक बॉडीज़ नगर निकाय वाले नगर जिसमें, जिसमें कि नगर निगम और नगर पालिका ये सब आते हैं, वो कितने हैं? नब्बे। टोटल सिविक बॉडीज़ नाइन्टी हैं। नगर निगम एक स्टैट्यूटरी टाउन होता है वो क-, कितने हैं? आठ, जो कहाँ कहाँ हैं? देहरादून, हरिद्वार, हल्द्वानी, काशीपुर, रुद्रपुर, रुड़की, ऋषिकेश, कोटद्वार। ये नगर निगम वाले डिस्ट्रिक्ट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट्स सॉरी सिटीज़ हैं, नगर निगम वाले टाउन्स हैं ये आठ। नगर पालिका कितने, कितनी जगह पे है? इकतालीस जगह पे है, इकतालीस टाउन्स में है। कैंटोनमेंट बोर्ड नाइन है। नोटिफाइड एरिया वन है। नोटिफाइड एरिया वो वाला एरिया होता है जहाँ से एक मेंबर नॉमिनेटेड होता है। तो पहले एक मेंबर नॉमिनेटेड था, सेवेंटी वन सीट्स थी, सेवेंटी प्लस वन का प्रावधान था, पर अब वो नॉमिनेटेड सीट कैंसिल कर दी गई है। पर अपने स्टेट, अपने स्टेट में याद रखना वन नोटिफाइड एरिया है जहाँ से एक मेंबर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का नॉमिनेट किया जाता था by the governor. Industrial town two है। वन पंचायत यानी कि फॉरेस्ट पंचायत कितनी है? Twelve thousand one hundred sixty seven है। फॉरेस्ट लॉज कि, कि, कौन से ईयर में फॉर्म हुए थे? नाइनटीन थर्टी वन में फॉरेस्ट लॉज फॉर्म हुए थे for the state. Okay, reservation in the state service, S T की रिजर्वेशन, एस सी की रिजर्वेशन, ओबीसी की और फीमेल्स की thirty percent, fourteen percent, four percent, nineteen percent respectively. ये स्टेट सर्विसेज में रिजर्वेशन हैं। स्टेट इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट कब बनाया गया था? थ्री अक्टूबर टू थाउजेंड फाइव को बनाया गया था। State human right department जुलाई 2011 को, state child right department मई 2011 को, state minorities right department मई 2003 को। ठीक है, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं, ये जितनी भी ये हैं, ये आपको सिर्फ सारे के सारे वन लाइनर्स हैं, ये वन लाइनर्स हैं, ये सारे, ये आपको याद ही करने पड़ेंगे। मैंने इसका इंग्लिश कन्वर्जन दे दिया है क्योंकि pariksha vani में हिंदी में लिखे हुए थे, पर ये सारे वन लाइनर्स हैं तो ये आपको पूरे याद ही करने पड़ेंगे। आ, आपको, क्योंकि इतना हार्ड नहीं है याद करना। अब आप इतना बड़ा एग्जाम दे रहे हो तो मतलब इतना तो आप कर ही सकते हो, है ना। तो ये आपको याद ही करना पड़ेगा। आ, इसका, इस, क्योंकि ये, ये सिर्फ और सिर्फ एक लाइन की चीज़ें हैं। विधानसभा कब बनी थी, हमारा जो स्टेट स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन जो बिल था वो लोकसभा में कब पास हुआ, राज्यसभा में पास कब पास हुआ, किसने पास किया, विधानसभा सीट्स कितनी हैं, एससी के लिए कितनी रिजर्वेशंस हैं, एसटी के लिए कितनी रिजर्वेशंस हैं, और एससी के लिए मैक्सिमम रिजर्वेशन कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं और कितने और कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट एससी एससी के लिए रिजर्वेशन हैं, एसटी के लिए दो सीट्स कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट से आती हैं, मैक्सिमम विधानसभा सीट्स कहाँ से हैं, मिनिमम विधानसभा सीट्स कहाँ से हैं। तो ये सब आपको लर्न ही करना पड़ेगा बाय हार्ट और ये सब लर्न ही होना चाहिए बिकॉज़ ये लर्न करने के लिए ये आपको सिर्फ एक लाइन एक लाइन के चीज़ें हैं पर आपको एक नंबर दिलवा सकती हैं और एक एक नंबर हर एग्जाम में कीमती होता है। तो आपको ये ऐसे नहीं छोड़ सकते कि कोई बात नहीं हमें याद रह जाएंगी पढ़ के, नहीं, आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। नगर पालिका, कैंटोनमेंट बोर्ड, वन पंचायत कब फॉर्म हुआ था, ये जितने की जितने भी ये इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं, information department, human right department, child right department, minorities right department, ये कब कब बने, कब कब अपॉइंट हुए। अब हम इन सब चीज़ों के बाद ये तो हमने एक ब्रीफ ऑब्जर्वेशन देख लिया अपने पूरे स्टेट का, ठीक है, कि स्टेट में क्या क्या कैसे कैसे क्या क्या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं, क्या क्या political यूनिट्स हैं, क्या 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 कहते हैं political एडमिनिस्ट्रेशंस हैं और क्या क्या प्रशासनिक एडमिनिस्ट्रेशंस हैं। तो अब हम देखेंगे इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स, जो अभी तक के जो भी जितने भी इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हुई हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुए हैं स्टेट में, फर्स्ट और लास्ट और करंट, ये सब हम देखेंगे। तो ठीक है, तो शुरुआत करते हैं गवर्नर से। सबसे पहले जो हमारे राज्यपाल बनाए गए थे वो बनाए गए थे सुरजीत सिंह बरनाला। ये इंटरिम गवर ये इंटरिम गवर्नमेंट गवर्नर थे, यानी कि जब हमारा स्टेट फॉर्म हुआ था तभी ये बनाए गए थे। नाइन नवंबर टू थाउजेंड से नाइन नवंबर टू थाउजेंड से nine eight eight January two thousand three तक ये बना ये हमारे गवर्नर रहे। फर्स्ट इंटरिम गवर्नर है सुरजीत सिंह बरनाला, ये आपको याद होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, who is the first governor of Uttarakhand, Surjit Singh Barnala. Second governor और फर्स्ट जो वो वाले गवर्नर थे इंटरिम के बाद जो परमानेंट गवर्नर थे फर्स्ट और सेकंड वैसे governor Sudarshan Agarwal. Third governor B L Joshi, fourth governor Margaret Alva. ये आपको याद रखना है, who is the first female governor of Uttarakhand, Margaret Alva. ये क्वेश्चन आया था uttarakhand के अपर पीसीएस 2016 में, who is the first female governor of Uttarakhand, ठीक है, Margaret Alva. Who is the fifth governor? Aziz Qureshi. Sixth governor Krishnakant Pal, seventh governor Baby Rani Maurya और अभी एट्थ गवर्नर बनाए गए हैं। और ये भी क्वेश्चन आया हुआ है किसी पेपर में कि करंटली जो गवर्नर हैं वो कौन से नंबर के गवर्नर नियुक्त किए गए हैं। He is the eighth governor of the state, जो कि हैं लेफ्टिनेंट कर्नल गुरमीत सिंह, ठीक है। ये अभी प्रेजेंट गवर्नर हैं और ये आठवें नंबर के गवर्नर हैं हमारे स्टेट के। अब गवर्नर्स की बात कर ली, अब हम बात करते हैं चीफ मिनिस्टर्स की, मुख्यमंत्री की। तो पहले इंटरिम मुख्यमंत्री कौन बने गए थे? नित्यानंद स्वामी, ठीक है। Second, second interim chief minister बने थे भगत सिंह कोश्यारी। ये दोनों, ये भी और ये भी, ये इंटरिम चीफ मिनिस्टर्स थे। First elected chief minister Narayan Dutt Tiwari, second major Bhuvan Chandra Khanduri, third doctor Ramesh Nishank Pokhriyal, fourth major Bhuvan Chandra Khanduri, fifth elected is Vijay Bahuguna, sixth Harish Rawat and seventh Trivendra Singh Rawat. और अभी इसी सत्र में 2017 से लेकर 2022 का सत्र जो है, विधानसभा का, uttarakhand का, उसी में ही तीन हमारे चीफ मिनिस्टर्स चेंज हो चुके हैं। जो इलेक्ट हुए थे वो त्रिवेंद्र सिंह रावत इलेक्ट हुए थे, उसके बाद तीरथ सिंह रावत अपॉइंट हुए, और अभी जो करंटली प्रेजेंट हमारे चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं पुष्कर सिंह धामी, ठीक है। अब स्पीकर्स की बात कर लेते हैं, यानी जो प्रेसिडेंट होता है विधानसभा का, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट वो वाले प्रेसिडेंट की बात नहीं कर रही मैं, राष्ट्रपति की बात नहीं कर रही। हर किसी ऑर्गेनाइजेशन का एक प्रेसिडेंट होता है जो उस ऑर्गेनाइजेशन को प्रेसाइड करता है। तो हमारा जो विधानसभा है और हमारा जो लोकसभा है, इनको प्रेसाइड कौन करता है? स्पीकर। तो ऐसे कह सकते हैं कि speaker is the president of Lok Sabha in parliament and and speaker is the uh, president of Vidhan Sabha in state legislative assembly. Okay, state legislative assembly का जो प्रेसिडेंट होता है वो स्पीकर होता है। फर्स्ट इंटरिम स्पीकर, हर हर जब तक परमानेंट चीज़ अपॉइंट नहीं होती है तो कुछ समय के लिए, जब तक परमानेंट अपॉइंट नहीं हो रहा है या इलेक्शंस नहीं हो रहे हैं, तब तक कुछ समय, निर्धारित समय के लिए हम किसी भी किस, किसी को भी उस पोजीशन पर बैठाते हैं, किसी को उस पोजीशन पर बैठाते हैं for temporary, for temporary ongoing of the administration. उसको लगातार काम करते, काम काज के लिए हम किसी को बैठाते हैं तो उसे इंटरिम बोलते हैं, जब तक हमारा कोई इलेक्टेड और कोई परमानेंट अपॉइंट अपॉइंटी वहाँ पे नहीं आता है। तो first interim speaker Prakash Pant रहे हैं, ये याद रखना please. First elected speaker Yashpal Arya, second Harvansh Kapoor, third Govind Singh Kunjwal, fourth Premchandra Agarwal और विधानसभा डेप्यूटी स्पीकर जो हैं करंट के वो हैं डॉक्टर अनुसुईया प्रसाद मैखुरी, ठीक है। और इसको हम इस, इसके लिए मैंने एक ट्रिक अपनाई थी, इसके लिए एक ट्रिक है, ये है गो प्रे। इसका मतलब यह गोप्रे का मतलब है फर्स्ट इलेक्टेड यशपाल आर्य, ह से हरवंश कपूर, ज से ग से गोविंद सिंह कुंजवाल, प्र से प्रेमचंद्र अग्रवाल। ये तो ये आप ये ट्रिक याद कर सकते हैं, यह है गोप्रे, ठीक है। और first deputy speaker doctor Anasuya Prasad Maikhuri जो अभी करंटली हैं। एडवोकेट जनरल यानी कि जो स्टेट के एडवोकेट जनरल होते हैं, जो एक जो सबसे हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होता है किसी भी जगह का, उसे एडवोकेट जनरल कहते हैं। तो हमारे जो हमारा एक कंट्री है उसका भी एडवोकेट जनरल है, highest law officer in the country, और स्टेट के भी एडवोकेट जनरल होते हैं, highest law officer in the state. तो first highest law officer in the state थे मेहरबान सिंह नेगी, और अभी करंट में जो है वो है Surya Narayan Babulkar. State law commission first जो है वो चीफ जस्टिस धर्मवीर शर्मा है, और करंटली कौन है? चीफ जस्टिस राजेश टंडन, ठीक है, चीफ जस्टिस राजेश टंडन। और सबसे पहले थे chief justice Dharmveer Sharma. Law commission को हिंदी में क्या कहते हैं? राज्य विधि आयोग, ठीक है। स्टेट लॉ कमीशन को राज्य विधि आयोग कहते हैं। और स्टेट फाइनेंस कमीशन राज्य वित्त आयोग, इसके फर्स्ट जो थे, फर्स्ट अपॉइंटी कौन थे? राज आर के धर। और करंटली कौन है? इंद्र कुमार पांडे। ये फिफ्थ हैं, फिफ्थ हमारे स्टेट फाइनेंस कमिश्नर हैं। State human right commissioner, state human right commissioner का मतलब है राज्य मानवाधिकार आयोग। तो इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? विजेंद्र जैन थे। और करंटली कौन है? विजय कुमार बिष्ट है। स्टेट कमीशन फॉर विमेन, राज्य महिला आयोग, इसकी फर्स्ट अपॉइंटी कौन थे? डॉक्टर संतोष चौहान। और करंटली कौन है? विजया वर्थवाल, ठीक है, Vijaya Vijaya Barthwal. State child right commission, राज्य बाल बाल अधिकार संरक्षण आयोग, स्टेट चाइल्ड राइट्स कमीशन, इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट है अजय सेतिया और करंटली है Usha Negi. State S T S C commission, state S C S T आयोग के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन है? नारायण राम आर्य। और करंटली कौन है? Murat Ram Sharma. State public service commission, राज्य लोक सेवा आयोग, इसके फर्स्ट राज्य लोक सेवा आयोग के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? एन पी नवानी। और करंटली कौन है? मेजर जनरल आनंद सिंह रावत। ये आपको याद रखना क्योंकि आप लोकसभा लोक सेवा आयोग का पेपर दे रहे हैं, ये आपके इंटरव्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट है और हो सकता है प्रीलिम्स प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि अपॉइंटमेंट अपॉइंटमेंट्स तो देखिए इंपॉर्टेंट होते ही हैं, क्योंकि वो एकदम पूछ लेंगे, बीच के बीच का पूछे ना पूछे, बीच का maximum most of the cases में नहीं ही पूछते हैं, लेकिन फर्स्ट और करंट ज़रूर याद होना चाहिए कि अभी कौन है और सबसे पहले कौन बने थे। तो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के सबसे पहले जो अपॉइंटी थे वो थे एम पी नवानी और करंटली कौन है? Major general Anand Singh Rawat. State subordinate selection commission यानी कि यूके ट्रिपल एस सी, ठीक है, uttarakhand state uttarakhand state subordinate selection commission, इसके फर्स्ट कौन थे? Doctor R B S Rawat और करंटली कौन है? S Raju. State Lokayukta, state Lokayukta के जो सबसे पहले प्रेसिडेंट थे वो थे chief justice S H A Raja और करंटली अभी कोई भी अपॉइंटी नहीं है, खाली है, वेकेंट है ये जगह। स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, राज्य सूचना आयोग, स्टेट के इंफॉर्मेशन कमिश्नर कौन है? पहले कौन थे? डॉक्टर आर एस तोलिया और करंटली कौन है? Shatrughan Singh. State minorities commission, state minorities commission का मतलब हो गया राज्य अल्पसंख्यक आयोग। अल्पसंख्यक यानी कि जो माइनॉरिटीज़ हैं स्टेट में, उनके उनके जो कमीशन है, उनके कमिश्नर कौन है? अब ये ये बाद में बना था तो अभी करंटली ये ऑर्गेनाइजेशन बना है, तो इसके अभी कौन है? Doctor R K Jain. State right to service commission, राज्य का सेवा, राज्य सेवा का अधिकार आयोग, राज्य सेवा का अधिकार आयोग, इसके फर्स्ट कमिश्नर थे आलोक कुमार जैन और करंटली हैं doctor D S Gabral. State administration, राज्य प्रशासन, इसके फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटर कौन थे? फर्स्ट चीफ सेक्रेटरी थे इसके अजय कुमार सिंह और करंट चीफ सेक्रेटरी हैं इसके Om Prakash. Director general of police, DG of Uttarakhand police, पहले कौन थे? अशोक कांत शर्मा शरण और अभी कौन है? अनिल रतूरी, ठीक है। तो गाइज़ ये हमने चैप्टर वन का पार्ट वन हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। थैंक यू गाइज़, आपने ये वीडियोज़ यहाँ तक अगर देखा है तो वेरी वेरी थैंक यू. आपने इस, इन वीडियोस को आप नहीं मानोगे बनाने में और इनको इस, इसको मतलब मटेरियल को लिखने में काफ़ी टाइम जाता है, क्योंकि line to line conversion English का हिंदी हिंदी का इंग्लिश में करना ऐसा मतलब अच्छा खासा टफ टास्क है, ठीक है। और उसके बाद हैंड रिटन नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, अपने हाथ से लिखे हुए नोट्स, कोई भी प्रिंटेड फॉर्म कुछ भी नहीं, आपको बस यहाँ से डाउनलोड्स करने हैं, नोट्स बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप प्रिंट आउट उसकी कॉपी निकालिए और पढ़ और उसको लर्न कर कीजिए। क्योंकि मैंने देखा कहीं से भी Pariksha vani का ज़्यादा अच्छे से कहीं पे भी इतना मतलब English conversion line to line नहीं मिलेगा, कुछ ना कुछ छूट ही जाता है। और Pariksha vani हम सबको पता है कि uttarakhand के किसी भी पेपर के लिए कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर Pariksha vani आपको लर्न है तो uttarakhand का ऐसा कोई सा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपके हाथ के नीचे से चले जाए, जो आप सॉल्व ना कर पाएँ। तो Pariksha vani तो बहुत ही मस्ट है और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए थोड़ा टफ हो जाता है हिंदी में याद करना। तो यही मैंने एक मतलब एक सोचा कि क्यों ना इंग्लिश का Pariksha vani ही कन्वर्ट कर दी जाए, थोड़ा टफ टास्क होगा, थोड़ा टाइम लगेगा, बट हो जाएगा, ऐसा कोई इम्पॉसिबल नहीं है। और मैं आपका इसमें पूरा साथ दूंगी, आपको ये सब इंग्लिश का पूरा कन्वर्जन करने के लिए आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। ये हम हमारे chapter 1 का part 1 है। अब थोड़ा जल्दी जल्दी मैं वीडियोस लाना शुरू करूँगी, ठीक है। तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और आपको जो भी नीड प्रॉब्लम है मटेरियल में या हैंड राइटिंग किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम है, आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं, मैं आपका कोई भी प्रॉब्लम है उसे सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। Thank you, keep watching, bye bye.